हेलो बच्चों, तो आज हम लोग देखने वाले हैं ग्रोइंग अप चैप्टर के question and answer English class eighth. तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, दिया है what did Ruskin Bond finally decide to write about after he had finished writing a poem. यानी जब रस्किन बॉन्ड पोएम लिख रहे थे और लिखते लिखते वो जो पोएम है वो समाप्त हो जाती है, तो अब वो आगे क्या करना चाहते हैं। तो आंसर है after Ruskin Bond had finished writing a poem he finally decide to write about his father. जब वो पोएम लिखते लिखते जो पोएम है ख़त्म हो जाती है तो उनको अपने पापा के बारे में यानी फादर के बारे में उनको याद आता है और वो अपने फादर के बारे में लिखना शुरू करते हैं। Who had taught him to write the trees and his father had planted and about the people he knew while he was growing up and about what happened on the way to growing up. यानी जो भी चीज़ें उनके पापा ने उनको सिखाया था, जो भी चीज़ें वो बड़े होते हुए देखते थे या देखे हुए थे, उसके बारे में वो लिखना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है how did young Ruskin father explain the appearance of the insect to him. यानी जब वो एक इंसेक्ट को देखते हैं तो किस तरह से रस्किन के पापा उसको एक्सप्लेन करते हैं। आंसर देखते हैं, young Ruskin's father explain the appearance of the red insect to him by saying that it come down from the sky with the rain. Ruskin Bond जब उस इंसेक्ट को देखते हैं तो वो कहते हैं ये जो इंसेक्ट है शायद ये बारिशों के साथ बादल से या आकाश से या स्काई से आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री है how did Ruskin's father describe Norway. Norway को जो रस्किन के पापा थे वो किस तरह से डिसाइड करते हैं या डिस्क्राइब करते हैं या बताते हैं। Ruskin's father describe Norway as a cold land with mountains and snow. यानी रस्किन्स फादर जो हैं वो नॉर्वे को एक तरह से ठंडा जगह या हम बोल सकते हैं बर्फीला जगह बताते हैं और वहाँ पर ढेर सारे पहाड़, पेड़ पौधे और स्नो की बारिश हो रही है, उस तरह का वो अपने आप में क्या करते हैं उसको फील करते हैं या उसको डिस्क्राइब करते हैं। And the sea cutting deep into it. He also said that it was very beautiful and its people were very good and work hard. और वो नॉर्वे के बारे में ये भी बोलते हैं कि वहाँ के जो लोग होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं, ठीक है, और वहाँ की जो एक्चुअली में पूरी इन्वायरमेंट होती है बहुत ही सुंदर होती है। क्वेश्चन फोर है what was the one question that Ruskin's father didn't answer. यानी क्या क्वेश्चन था जो कि रस्किन के पापा कभी भी रस्किन को जवाब नहीं देते थे। आंसर देखते हैं, Ruskin's born mother had gone away when he was only four. जो रस्किन की मम्मी थी वो दुनिया से चल बसी थी जब वो चार साल के थे। Whenever the little boy used to ask his father why his mother had gone, जब भी वो लड़का अपने पापा से पूछता अपने मम्मी के बारे में कि मम्मी कहाँ चली गई हैं, तो वो कहते थे, he would reply, जवाब देते थे, that Ruskin would understand when he grow up. जब रस्किन बड़ा हो जाएगा तो वो समझ जाएगा कि उसकी जो मम्मी है वो कहाँ चली गई हैं। Question four sorry five, though Ruskin didn't have his mother staying with him, he was quite happy. How do we know this? जैसा कि हम लोग जानते हैं जो रस्किन की मम्मी थी, जब रस्किन चार साल के थे तो उनकी जो मम्मी थी गुजर गई थी, यानी दुनिया को छोड़कर चली गई थी। तो उसके बावजूद भी रस्किन जो थे बहुत ही खुश रहते थे। ऐसा क्यों? तो आंसर है, Ruskin didn't have his mother staying with him. We know that he was quite happy as he had not known to any other kind of life. यानी उसकी मम्मी नहीं थी उसके बावजूद भी वो खुश रहता था, ठीक है, क्योंकि वो दूसरे लाइफ के बारे में नहीं जानता था। उसके पापा जो भी कहते थे उसको करता था, ठीक है, और वो अपने पापा का हर एक कहना मानता था। He was he could talk to his father about everything. वो अपने पापा से हर एक चीज़ों के बारे में शेयर करता था, हर एक चीज़ों के बारे में बातें करता था। From insect, people, trees, insect के बारे में जैसा हो गया, लोगों के बारे में जो बातें करनी है वो अपने पापा से करता था। ट्रीज के बारे में, स्टीम इंजन, किंग जॉर्ज और महात्मा गांधी, ये सारे लोगों के बारे में वो अपने पापा से हमेशा पूछता रहता था और बातें करता रहता था। क्वेश्चन सिक्स है, how did Ruskin's father explain to him that the earth was round? यानी किस तरह से रस्किन के पापा रस्किन को समझाते हैं कि जो ये अर्थ है, पृथ्वी है, वो गोल है। Ruskin Bond's father explain to him that the earth was round by giving him the example. एक एग्जाम्पल के थ्रू वो समझाते हैं रस्किन को कि ये जो धरती है वो क्या है, गोल है, पृथ्वी गोल है। किस तरह से? जैसे little fly sitting on a large watermelon, वो कहते हैं कि अगर तुम सोच, सोचो एक छोटी सी मक्खी है वो किसी तरबूज पर बैठी हुई है, जो तरबूज है वो बहुत ही बड़ा है। He said that since the fly couldn't see the round of the watermelon, जब वो छोटी सी, हम बोल सकते हैं जो मक्खी है वो बैठी हुई है उस बड़े से वाटरमेलन पे, तो वो चारों ओर नहीं देख सकती है, ठीक है, क्योंकि जो वाटरमेलन है उसकी जो साइज है वो बड़ा है। It must appear flat to fly so, अगर वो नीचे देखना चाहे चारों तरफ तो उसको कैसा दिखेगा, फ्लैट दिखेगा। We can't see the earth roundness, और हम लोग जो अर्थ है जैसे कि गोल है हम लोग नहीं देख सकते हैं। इस तरह का एग्जाम्पल देके वो समझाते हैं अपने बेटे को। क्वेश्चन सेवन है, what does what do we know about Ruskin's grandparents? Ruskin के ग्रैंड पेरेंट्स के बारे में हम लोग क्या जानते हैं या क्या बताया गया इस चैप्टर में? तो देखते हैं answer. Ruskin's grandfather was born in England. ये बताया गया जो रस्किन के ग्रैंडफादर थे वो इंग्लैंड में उनका जन्म हुआ था। And his grandmother come to India for Norway when she was quite small. और जब उनकी जो मम्मी थी, ठीक है, कहने का मतलब है जो ग्रैंड मदर थी, जब वो छोटी थी वो नॉर्वे में रहती थी इंडिया में।
Question number eight, well what does different mean? How did Ruskin father different to his son? Different का मतलब क्या होता है? और जो रस्किन थे वो, ठीक है, जो रस्किन था वो अपने पापा से किस तरह से डिफरेंट था, या जो उसका जो बेटे थे, ठीक है, रस्किन के, वो किस तरह से डिफरेंट थे, दोनों अलग अलग थे। आंसर है Ruskin Bond father explain different to him by telling him that every country has its own distinctive features. अब रस्किन बॉन्ड बताते हैं डिफरेंट का मतलब क्या होता है एक्चुअली में। वो कहते हैं कि हर एक कंट्री के पास अपना खुद का एक फीचर होता है। कहीं पे ज़्यादा गर्मी होती है तो किसी कंट्री में ज़्यादा बरसात होती है, और किसी कंट्री में ज़्यादा बर्फ गिरता है। तो हर एक कंट्री का अपना अलग अलग मौसम होता है, वेदर होता है। For instance the people, the weather and even trees, trees, bird या हम हो गए इंसेक्ट, वेदर, हर एक चीज़ अलग अलग होती है एक कंट्री से लेकर दूसरे कंट्री तक। Belonging belonging to the one country और different from those of another. कहने का मतलब कि एक जो कंट्री होती है दूसरे कंट्री से वो अलग अलग होती है। क्वेश्चन नाइन है, who was आया? आया कौन था? What did she tell Ruskin about the relationship between India and England? वो रस्किन को इंडिया और इंग्लैंड के बारे में किस तरह का रिलेशंस बताती हैं? तो Ayah was little Ruskin's नानी। वो कौन थी? रस्किन की नानी थी आया, ठीक है। और Ayah told him that the India belong to the king of England. जो इंडिया है वो इंग्लैंड के जो राजा हैं उनका था, ऐसा वो कहती हैं। She added that jewels in the his crown were taken from India. और वो कहती हैं कि जो ज्वेलरी इंग्लैंड की रानी पहनती हैं या जो राजा पहनता है, ठीक है, वो कहाँ का है? इंडिया की ही है। Then she said that the getting the jewels back from the king was very tough. अगर हम लोग उस ज्वेलरी को वापस चाहते हैं जो इंग्लैंड का किंग पहना हुआ है, वो बहुत ही टफ काम है, वो हम लोग उससे वापस नहीं ले सकते हैं। For that Indians would have to get the crown from the king's head. इसलिए क्या करना होगा, इंडियंस को जो क्राउन है, ठीक है, उसको छीनना पड़ेगा, लेना पड़ेगा। And the king always wore the crown. लेकिन एक प्रॉब्लम है, जो राजा है वो हमेशा अपने क्राउन को पहना रहता है, तो कोई उससे चुरा नहीं सकता है। इवन when he slept, चाहे वो सोता भी है तभी वो क्राउन पहन के ही सोता है, ऐसा उसकी नानी कहती हैं आया। दिया है think and answer. Question number one है, young Ruskin and his father enjoyed a special relationship, explain. किस तरह का रिलेशनशिप इंजॉय करते हैं यंग रस्किन और उसके पापा? तो आंसर है young Ruskin and his father enjoyed a special relationship. One of the reason for this was that Ruskin's mother had left when he was barely four. जब वो चार साल के थे तो उनकी मम्मी उनको छोड़ के चली गई थी, इसलिए उनके पापा ही एक लौते हम बोल सकते हैं मेंबर थे जो कि देखभाल करते थे वो रस्किन की। वो काफ़ी अच्छे से देखभाल करते थे।
So Ruskin's father became his only parents, इसलिए सिर्फ वो वही एक ओनली पेरेंट्स थे उनके फैमिली में। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, do you think Ruskin wanted to leave India? क्या आपके हिसाब से जो रस्किन है वो इंडिया को छोड़ना चाहता था? तो आंसर है no, Ruskin didn't want to leave India, वो बिल्कुल भी इंडिया को छोड़ना नहीं चाहता था या छोड़ के जाना नहीं चाहता था। When his father told him that the British had been in India for two hundred years, जब उसके पापा बताते हैं जो ब्रिटिश हैं इंडिया में दो सौ साल तक यहाँ पर रही राज की, and he was born here seven year ago, और वो यहाँ पर सात ही साल सात साल पहले ही क्या हुए हैं, इंडिया में पैदा हुआ है। So he immediately asked his father if he could stay in India, इसलिए तुरंत वो अपने पापा से पूछता है क्या मैं और इंडिया में रह सकता हूँ थोड़ी समय के लिए। तो ये थी क्वेश्चन आंसर। अगर हम बात करें फिल इन ब्लैंक्स की तो वो दिया गया है यहाँ पर, आप इसको फिल कर लीजिए। जैसे नंबर वन में ओल्ड मैन फिल करना है, सेकेंड में रेड इंसेक्ट, थर्ड में स्काई एंड फोर में four and five England, six Norway, seven patience and eight नानी। ठीक है, तो ये थी क्वेश्चन आंसर इस चैप्टर का। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you.